तो आप देख सकते हैं दोस्तों, जितने भी क्रिएटिव्स थे उन क्रिएटिव्स पे अलग-अलग कितने रुपए स्पेंड हुए। इसमें बेहतर परफॉर्मेंस को पहचानने का आसान तरीका दोस्तों ये है, इस वीडियो में हम जानेंगे कि फेसबुक ऐड में Dynamic Creative Ads कैसे बनाते हैं, उनके results कैसे देखते हैं, उनका प्रीव्यू कैसे देखते हैं और क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए ताकि हम Dynamic Creative Ads का ज़्यादा बेहतर इस्तेमाल कर पाएँ। सबसे पहले जानते हैं कि डायनामिक क्रिएटिव ऐड क्या होता है। दोस्तों, डायनामिक क्रिएटिव ऐड एक तरीके का ऐसा ऐड होता है जिसमें आप मल्टीपल इमेजेस का यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल वीडियोस का यूज़ कर सकते हैं, प्राइमरी टेक्स्ट मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल हेडलाइन यूज़ कर सकते हैं, call to action multiple use कर सकते हैं। और फिर इसको चला के जब आप इसकी परफॉर्मेंस को देखते हैं तो आप ये जान सकते हैं कि कौन सा क्रिएटिव, कौन सा वीडियो या कौन सा इमेज या उस इमेज के साथ कौन सा प्राइमरी टेक्स्ट या कौन सी हेडलाइन और कौन सा कॉल टू एक्शन सही परफॉर्म कर रहा है या बेटर परफॉर्म कर रहा है, ताकि आप उसमें से जो बेस्ट रिजल्ट आए उसका एक क्रिएटिव बना के आप अपना मेन ऐड चला सकें। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि डायनामिक क्रिएटिव में आपके पास पाँच टेक्स्ट के ऑप्शन आते हैं, दस इमेज या वीडियोस के ऑप्शन आते हैं जिसमें आप दस इमेज या दस वीडियोस डाल सकते हैं, पाँच आप हेडलाइंस डाल सकते हैं, पाँच लिंक डाल सकते हैं और पाँच कॉल टू एक्शन आप यूज़ कर सकते हैं। फेसबुक इन सब के कॉम्बिनेशन का यूज़ करेगा और इन सब के कॉम्बिनेशन का यूज़ करके आपको बताएगा कि कौन सा कॉम्बिनेशन या कौन सा call to action, primary text या कौन सी इमेज या कौन सा वीडियो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लोग किस पे ज़्यादा क्लिक कर रहे हैं, किस पे इंगेजमेंट अच्छा आ रहा है या किस पे कन्वर्जन ज़्यादा अच्छा आ रहा है। दोस्तों, इसकी मदद से आप अपने दिमाग के कुछ कन्फ्यूजन को दूर करके कॉन्फिडेंटली कुछ पर्टिकुलर लाइंस या क्रिएटिव्स या इमेजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं और उनका आप बेहतर यूज़ कर सकते हैं। चलिए हम देखते हैं कि एक डायनामिक क्रिएटिव ऐड कैसे बनाते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपके सामने दो स्क्रीन दिख रही हैं। ये दोनों स्क्रीन मैंने आपके लिए इसलिए खोली ताकि आपको मैं बता सकूं कि डायनामिक क्रिएटिव वाला ऐड कैसा दिखता है और विदाउट डायनामिक क्रिएटिव वाला ऐड कैसा दिखता है। तो दोस्तों, डायनामिक क्रिएटिव ऐड क्रिएट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आप अपना कैंपेन क्रिएट करते हैं, उसमें आप अपना ऑब्जेक्टिव चूज़ करेंगे। ऑब्जेक्टिव चूज़ करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, मैनुअल सेटअप या ऑटोमेटिक वाला। तो आपको मैनुअल सेटअप में जाना है। मैनुअल सेटअप जिसमें आप अपनी टारगेटिंग वगैरह डालते हैं। तो ये जो सामने स्क्रीन दिख रही है, दोनों ही मैनुअल सेटअप में एडसेट लेवल पे हम आ गए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस वाली स्क्रीन में एडसेट लेवल है और इस वाली स्क्रीन में भी एडसेट लेवल है। अब जब हम नीचे आते हैं तो ये आपसे पूछता है कन्वर्जन कहाँ पे करना है, परफॉर्मेंस गोल, पिक्सल, ये सारे सिलेक्शन आप खुद ही कर सकते हैं, आपको पता होंगे। बस मेन फ़र्क है कि यहाँ डायनामिक क्रिएटिव की एक बटन है, इसमें भी डायनामिक क्रिएटिव की एक बटन है। तो इस बटन को मैं लेफ्ट हैंड साइड वाले में डायनामिक क्रिएटिव के बटन को मैं दबा देता हूँ। ये आपसे पूछ रहा है if you use dynamic creative you will no longer be able to advantage plus creative for catalogue. तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम कंटिन्यू करना चाहेंगे। इस तरीके से अब ये लेफ्ट हैंड साइड वाला ऐड जो है डायनामिक क्रिएटिव ऐड बन गया है और जो राइट हैंड साइड वाला ऐड है वो नॉर्मल ऐड है। इसके अलावा अगर आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे, दोनों में ही स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपको कोई विशेष डिफरेंस नहीं दिखेगा।
यहाँ पे सब कुछ ठीक है, सेम है। अब हम चलते हैं एड्स लेवल पे। जब हम ऐड क्रिएट करते हैं, अब हम दोनों में एड्स के लेवल पे आ गए हैं, तो आप देख सकते हैं ऊपर ऐड का नाम, आइडेंटिटी पेज वगैरह आपको चूज़ करना है, उसके नीचे एड सेटअप आ रहा है। इधर भी सेम टू सेम है, इधर भी एड सेटअप आ रहा है। एक डिफरेंस आप देख सकते हैं कि dynamic creative वाले में जो है कैटलॉग वाला ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, जबकि नॉर्मल वाले में कैटलॉग वाला ऑप्शन अवेलेबल है। इसके अलावा advantage plus creative for catalogue जो वाला ऑप्शन है वो भी इसमें अवेलेबल है और dynamic creative वाले में नहीं है। अब हम स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं ऐड क्रिएटिव्स पे, यहाँ पे भी हम स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं ऐड क्रिएटिव्स पे। अब दोस्तों आप दोनों में एक मेन डिफरेंस देख सकते हैं। डायनेमिक वाले में ये बोल रहा है सिलेक्ट इमेजेस, यानी कि आप ज़्यादा इमेजेस सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बोल रहा है सिलेक्ट वीडियोस, यानी कि आप ज़्यादा वीडियोस भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जबकि आपका जो नॉर्मल वाला ऐड है उसमें एक ही इमेज या वीडियो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि एक ही क्रिएटिव आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि डायनेमिक का जब आपको टेस्टिंग करना है तो आपको क्या करना है, एक क्रिएटिव आपको ऐसा चूज़ करना है जो आपको पता है कि अच्छा चलता है, और दो क्रिएटिव आपको ऐसे चूज़ करने हैं जिनके ऊपर आपको टेस्टिंग करनी है कि जो एग्जिस्टिंग अच्छा चलता हुआ क्रिएटिव है उसके कंपेरिजन में ये जो दो नए क्रिएटिव हैं क्या ये अच्छा परफॉर्म करेंगे या नहीं। इस तरीके से आपको क्रिएटिव का चूज़ करना है ताकि आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन ना हो और कम बजट में आपकी अच्छे से टेस्टिंग हो पाए। और कोशिश कीजिएगा कि आप जो वीडियो क्रिएटिव का टेस्ट वीडियो क्रिएटिव के साथ करें और इमेज क्रिएटिव का टेस्ट इमेज क्रिएटिव के साथ करें। जब आपके ये दोनों टेस्ट से रिजल्ट आ जाए फिर आप वीडियो और इमेज का दोनों का मिक्स करके भी टेस्ट कर सकते हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कौन सी चीज़ कब ज़्यादा काम कर रही है कब नहीं कर रही है। तो dynamic creative वाले केस में हम सिलेक्ट इमेजेस में जाते हैं। मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बता दे रहा हूँ। तो लेट से मैंने एक इमेज चूज़ कर ली, मैं सिलेक्ट वीडियोस में जाता हूँ, लेट से मैंने एक वीडियो चूज़ कर लिया, इस तरीके से मैंने एक और इमेज चूज़ कर ली। तो यहाँ आप देख सकते हैं डायनेमिक के केस में मैंने तीन इमेजेस चूज़ कर ली हैं, जबकि नॉर्मल ऐड के केस में मैं केवल एक ही इमेज चूज़ कर सकता हूँ, वो मैंने यहाँ पे जैसे ही करी। तो आप देख सकते हैं कि नॉर्मल ऐड में मैंने एक क्रिएटिव चूज़ कर लिया है और dynamic creative ऐड में मैंने तीन क्रिएटिव चूज़ कर लिए हैं। अब स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं, देखिए फेसबुक के एडवांसमेंट के साथ प्राइमरी टेक्स्ट में आपको दोनों ही केसेज में मल्टीपल टेक्स्ट ऐड करने के ऑप्शन मिलते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर कोई भी टेस्ट करता हूँ वन टू थ्री, तो ऐड टेक्स्ट का ऑप्शन आता है मेरे पास, और भी मैं टेक्स्ट ऐड कर सकता हूँ यहाँ पे इस तरीके से। वैसे ही मैं नॉर्मल ऐड में भी ऐड कर सकता हूँ, मल्टीपल प्राइमरी टेक्स्ट में यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं कि मेन डिफरेंस जो आ रहा है वो क्रिएटिव का आ रहा है। आप dynamic creative ऐड में जो है मल्टीपल क्रिएटिव ऐड कर पा रहे हैं एक साथ। हेडलाइन भी आप इसी तरीके से दोनों ही केस में मल्टीपल ऐड कर सकते हैं, बट डिस्क्रिप्शन जो है केवल डायनेमिक एड क्रिएटिव में ही आप मल्टीपल ऐड कर सकते हैं। जैसा कि आप दोनों में देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे तीन हेडलाइन, तीन प्राइमरी टेक्स्ट और तीन डिस्क्रिप्शन डाल दिए हैं, जबकि यहाँ पे तीन प्राइमरी टेक्स्ट तीन हेडलाइन तो मैंने डाली है, लेकिन डिस्क्रिप्शन केवल एक ही डल पा रहा है। ये सब मैंने सैम्पल वर्ड्स लिखे हैं यहाँ पे। अब दोस्तों हम नीचे आते हैं, वेबसाइट यूआरएल दोनों में ही डल जाएगा। जैसे यहाँ पे भी हम कुछ वेबसाइट यूआरएल डाल देंगे, और यहाँ पे भी हम हमारा वेबसाइट यूआरएल डाल देंगे, डेस्टिनेशन पेज का यूआरएल डाल देंगे जहाँ पे हमको लेके जाना है। अब आप देख सकते हैं नॉर्मल ऐड के केस में आपके पास कॉल टू एक्शन चूज़ करने का एक ऑप्शन आ रहा है, जबकि Dynamic creative में जब आप ड्रॉप डाउन करते हैं तो आप देखते हैं कि कॉल टू एक्शन का ऑप्शन है, उसमें एक नीचे एक स्मॉल बटन दिख रही है ऐड अनदर ऑप्शन, यानी कि आप मल्टीपल कॉल टू एक्शन भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे शॉप now already वहाँ पे सिलेक्टेड है, लर्न मोर हो गया, अप्लाई नाउ हो गया, इस तरीके से आप इनको चेंज भी कर सकते हैं। जबकि नॉर्मल एड में आप एक ही कॉल टू एक्शन यूज़ कर सकते हैं, Dynamic creative में आप multiple call to action use कर सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि कौन सा कॉल टू एक्शन आपके लिए बेहतर परफॉर्म कर रहा है। इसके अलावा दोस्तों नीचे का जो ट्रैकिंग वाला सेक्शन है वो दोनों का ही सेम रहता है। ट्रैकिंग वाले सेक्शन में आपको कोई खास डिफरेंस नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से हमने जाना कि डायनेमिक एड क्रिएटिव का जो एड वाला सेक्शन रहता है उसमें क्या डिफरेंसेस हैं और उसका कैसे यूज़ करना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके आप प्रीव्यूज़ भी देख सकते हैं। जैसे कि आप नॉर्मल किसी ऐड का प्रीव्यू देखते हैं वैसे ही आप इसका भी प्रीव्यू देख सकते हैं। उसके लिए आप यहाँ एडवांस प्रीव्यू की बटन जो आपको मिलती है ऐड के ऊपर, उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने बहुत सारे प्रीव्यूज़ आ जाएंगे, बहुत सारे ऐड के सैंपल आ जाएंगे और आप यहाँ राइट हैंड साइड पे देख सकते हैं आपने जो भी सिलेक्ट किया है ना वो अलग अलग क्रिएटिव को चूज़ करके आप उसके प्रीव्यू देख सकते हैं। वैसे ही अलग अलग टेक्स्ट को चूज़ करके, अलग हेडलाइन को चूज़ करके, अलग डिस्क्रिप्शन को चूज़ करके और अलग कॉल टू एक्शन को चूज़ करके आप जो है अपने ऐड का प्रीव्यू देख सकते हैं डायनेमिक एड क्रिएटिव के केस में, जबकि ये इतने सारे मल्टीपल प्रीव्यूज़ के ऑप्शन आपको नॉर्मल ऐड में नहीं मिलते। खैर प्रीव्यूज़ तो केवल प्रीव्यू ही है, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप उसके results को कैसे देख पा रहे हैं। तो दोस्तों अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं एक ऐड है जो कि डायनेमिक क्रिएटिव ऐड का ऐड था, जिसे हम कुछ दिनों के लिए चलाए थे, जिसका टेस्टिंग किए थे। इसके हम results देख लेते हैं कैसे देखते हैं। तो आप ऐड सेक्शन में आ जाएंगे। ऐड सेक्शन में आने के बाद तो आपको यहाँ ब्रेकडाउन के बटन पे जाना है और ब्रेकडाउन के बटन पे आप ड्रॉप डाउन करेंगे और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है बाय Dynamic creative एलिमेंट। जब आप बाय Dynamic creative एलिमेंट पे जाएंगे तो आपके पास ऑप्शन आता है कि आप इमेजेस या क्रिएटिव्स के बारे में देखना चाहते हैं या टेक्स्ट के बारे में या डिस्क्रिप्शन, कॉल टू एक्शन या वेबसाइट यूआरएल। तो जैसे मैं अगर इमेजेस या क्रिएटिव्स को सिलेक्ट करता हूं तो आप देख सकते हैं दोस्तों जितने भी क्रिएटिव्स थे उन क्रिएटिव्स पे अलग-अलग कितने रुपए स्पेंड हुए हैं, उनसे कितने ऐड टू कार्ट आए हैं या कितने वेबसाइट परचेस आए हैं। इसमें बेहतर परफॉर्मेंस को पहचानने का आसान तरीका दोस्तों ये है कि जिस पे भी फेसबुक ने ज़्यादा पैसे खर्च किए हैं वो आप मान के चलिए कि अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा था, इसलिए फेसबुक ने उसको अलाउ किया कि वो ज़्यादा पैसे कंज्यूम कर पाए। और जिस क्रिएटिव पे बहुत कम पैसे कंज्यूम हुए हैं उसको आप डिस्कार्डेड मान सकते हैं। तो इस तरीके से हमने क्रिएटिव देखा, वैसे ही हम जो है कॉल टू एक्शन भी देख सकते हैं कि कौन सा कॉल टू एक्शन परफॉर्म किया था। हालांकि हमने एक ही कॉल टू एक्शन यूज़ किया था तो उसका कोई खास रिजल्ट नहीं देखने को मिलेगा, केवल शॉप ना होता। टेक्स्ट हम देख सकते हैं, टेक्स्ट वाले ऑप्शन को मैं चूज़ करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीपल टेक्स्ट ऑप्शन है।
उन मल्टीपल टेक्स्ट ऑप्शन में आप देख सकते हैं कि कौन से वाले कॉम्बिनेशन ऑफ टेक्स्ट को ज़्यादा पैसे खर्च करने को मिले और वो वाला जो टेक्स्ट है ऑब्वियसली वो अच्छा परफॉर्म कर रहा होगा जब भी उसको ज़्यादा पैसे खर्च करने को मिले हैं। इसी तरीके से आप हेडलाइन भी चेक कर सकते हैं, कौन सी हेडलाइन पर ज़्यादा पैसा गया है वो वाली हेडलाइन आपके लिए ज़्यादा अच्छा काम करती है और आप उसको आगे यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से आप डिस्क्रिप्शन का भी चेक कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसा टेस्ट रन करके आपको पता चल जाएगा कि कौन सा प्राइमरी टेक्स्ट, कौन सा क्रिएटिव, कौन सा डिस्क्रिप्शन, कौन सी हेडलाइन और कौन सा कॉल टू एक्शन आपके लिए अच्छा परफॉर्म किया। उसका कॉम्बिनेशन आप बना आप अपनी मेन कैंपेन में उस क्रिएटिव का यूज़ कर सकते हैं, उस कॉम्बिनेशन का यूज़ कर सकते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। तो ये था दोस्तों डायनामिक एड्स क्रिएटिव के बारे में। इसके अलावा अगर आपको facebook ads या गूगल एड्स में कोई क्वेरी है, कोई सर्विसेज चाहिए या आप कोई कोर्स सीखना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। किसी भी नए टॉपिक को सजेस्ट करने के लिए आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट में टॉपिक डाल सकते हैं।